Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो CDP की आपकी नेक्स्ट क्लास में आज welcome है। जितने लोग भी आए हैं मैं बता देती हूँ, इससे पहले 3 क्लास हो चुका है। एंड स्क्रीन पे आपको वो वीडियो मिल जाएगी, प्लीज़ देखिएगा पहले की वीडियो, तभी जाकर आप आगे समझ पाएंगे। कल मैंने आप कुछ लोग कह रहे थे कि मैम uptet के लिए स्पेशली करा दीजिए, ctet के लिए। देखिए ये जो मैं आपको करा रही हूँ ना, ये आपको केवल uptet में नहीं, आपको ctet, dsssb, supertet सभी में पूछा जाएगा, क्योंकि कुछ कॉमन टॉपिक्स होते हैं जो हर एक एग्जाम में आता है। ठीक है, तो आपको ये हर जगह हेल्प करेगा, चाहे आप किसी भी, क्योंकि CDP जो होता है उसका वो कुछ अलग से नहीं होता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए आए हैं तो please digital GK classes channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। PDF वगैरह मैं Telegram पे भेजती हूँ, Telegram का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। और वीडियो को प्लीज़ लाइक जरूर करें अगर आपको पसंद आता है तो। देखिए आज मैं ना बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ और ये बहुत आसान तो है बट कन्फ्यूज़न बहुत क्रिएट करता है जब एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। मैं आपको समझाऊंगी अच्छे से कि कैसे क्वेश्चन आते हैं और अच्छे से एक्सप्लेन भी करूंगी। देखिए सबसे पहला टॉपिक हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट। मैंने कल भी बताया था वंशानुक्रम और वातावरण, इन दोनों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी लाइफ में, क्योंकि आपको पता है अगर आपकी हेरिडिटी अच्छी है बट आपको एनवायरनमेंट अच्छा नहीं मिला तो भी आप ग्रोथ आपकी नहीं होगी। एंड अगर आपका जो है हेरिडिटी, मान लो कि आपके घर में कोई पढ़ा लिखा नहीं है बट फिर भी अगर आपको एनवायरनमेंट बहुत अच्छा मिल रहा है, कि आपको जैसे कि स्टार्टिंग से ही मैथ के लिए जो है बहुत अच्छा माहौल, बहुत अच्छे टीचर मिल रहे हैं, तो आप बहुत अच्छा कर जाएंगे, भले से आपके मम्मी पापा को मैथ बिल्कुल भी ना आता हो। ठीक है, तो दोनों जो है ना योगात्मक इनका नहीं है। जैसे बहुत से लोग बोलते हैं कि इनका 50% होता है, इसका नहीं, ये योगात्मक नहीं होता है, ये हमेशा गुणनफल में होता है। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है कि डेवलपमेंट जो हमारा विकास होता है वो क्या होता है, तो वो हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट का गुणनफल होता है, योगात्मक नहीं होता है। तो कोई भी आपसे कहे ना कि 50% 50, मतलब इक्वली हम इसको बता नहीं सकते हैं, कभी इसका भी ज़्यादा हो सकता है, कभी इसका ज़्यादा हो सकता है, कभी इसका कम हो सकता है, तो कभी इसका कम हो सकता है। ठीक है, अब ये क्वेश्चन आता है जो मैंने यहाँ पे छोटा सा नोट कर लिया, नेचर एंड नर्चर। पूछता है कि नेचर का क्या मतलब है और ऑप्शन में बहुत सारी चीज़ें दी रहती हैं। याद रखना, मैं आपको एक ट्रिक बता रही हूँ उसको याद करने का, ताकि कंफ्यूजन ना हो। नेचर का मतलब क्या होता है कि जैसे मेरा नेचर कैसा है, आपका नेचर कैसा है, तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें हमको कहाँ से मिलती हैं, हमारी हेरिडिटी से मिलती है। ठीक है, चाहे आपके माता पिता हों, पूर्वज, दोनों का जो हमारा जो ट्रेट्स होते हैं, जो पासिंग, हेरिडिटी का मतलब क्या होता है, पासिंग ट्रेट्स, जो भी उनके द्वारा हमारे अंदर जो जीन्स आए रहते हैं। तो नेचर क्या होता है, तो नेचर का संबंध मतलब मेरा नेचर कैसा होगा हमारे मम्मी पापा से के ऊपर डिपेंड, मतलब मम्मी पापा से जो चीज़ें मिली होती हैं, तो नेचर का मतलब हेरिडिटी। बस इतना क्लियर करो तो नर्चर तो अपने आप पता चल जाएगा। नर्चर का मतलब पोषित, तो आप एनवायरनमेंट में ही तो पोषित किए जाते हो ना, आपको अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा तो आपकी ग्रोथ होगी। तो ये क्वेश्चन कभी भी पूछे, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है।
अब इसको समझ लेते हैं थ्योरी में कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए। पहली लाइन देखिए, लिखा है कि एक बच्चे को माता पिता से विरासत में मिले सभी गुणों को आनुवंशिकता कहा जाता है। मतलब जो भी ट्रेट्स मिलते हैं हमको अपने मम्मी पापा से और हमारे पूर्वज से भी मिलता है। कई बार देखा होगा आपने, बहुत से लोगों ने बोला होगा कि अच्छा इसका फेस तो इसके एकदम दादी के जैसा लगता है। तो ऐसा नहीं कि बस मम्मी पापा से मिलता है, आपके पूर्वजों से भी मिल सकता है। तो जो भी हमको मिलते हैं, जो भी ट्रेट्स पास होते हैं, उसको क्या कहते हैं? आनुवंशिकता कहते हैं, हेरिडिटी कहते हैं। तो ये आपसे डेफिनेशन में भी पूछ सकता है, ध्यान रखिएगा। चलिए दूसरा देखते हैं, और ये क्वेश्चन मैंने इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे अंडरलाइन किया है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पूछा था एक बार कि क्या आनुवंशिकता जो है वो मानव विकास के लिए आधार प्रदान करता है या फिर ये अलग अलग होता है। नहीं, याद रखना जो हेरिडिटी होती है ना वो हमारे डेवलपमेंट के लिए एक आधार प्रदान करती है। इसका मतलब मैं समझाती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आपके जो मम्मी पापा हैं वो टीचर हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर भी वो जीन्स जो है अपने मम्मी पापा से जो ट्रेट्स हैं वो पास हुआ होगा, मतलब आपके अंदर भी होगा, तो वो एक आधार मिलता है। आनुवंशिकता कहीं ना कहीं ये डिसाइड तो नहीं करता, बट ये बता सकता है कि आप कितना दूर जो है जा सकते हैं, मतलब आप लाइफ में क्या क्या चीज़ें अचीव कर सकते हैं। अगर आपके फैमिली में सबको पढ़ा लिखा हुआ है, आपके पूर्वज भी हैं, आपके मम्मी पापा भी हैं, तो वो क्या होता है एक तरह से हमारे विकास के लिए आधार प्रदान करता है, मतलब वो बेस है। अब ज़रूरी नहीं है कि आपके मम्मी पापा हैं तो आप भी बहुत कुछ कर, मतलब कि बिना कुछ किए ही कर लोगे, ऐसा नहीं होता है। वो तो हमें सीखना पड़ता है एनवायरनमेंट से ही सब कुछ। तो आधार प्रदान करता है आनुवंशिकता, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए, आनुवंशिकता क्या होती है? वो हमारी जन्म क्षमता है। मैंने अभी आपको बताया ना, पोटेंशियल होता है। जैसे कि आप बॉर्न होते तो आपके कोई भी आपका मोहल्ले में ही चाहे आस पड़ोस के लोग होते हैं, वो बोल देते हैं कि अरे इसके मम्मी पापा तो इतने पढ़े लिखे हैं, ये भी देखना जरूर कुछ ना कुछ करेगा। तो एक पोटेंशियल होता है जो कि स्टार्टिंग में ही आधार प्रदान करता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। बट याद रखना, पर्यावरण से ही आपकी उपलब्धि में विस्तार होगा। अगर जो है आपके मम्मी पापा चाहे कितने भी अच्छे डांसिंग हो, क्रिकेट हो, कुछ भी हो, बट अगर आपको वैसा माहौल नहीं मिला तो आपके जो जीन्स है जो वो भी किसी काम के नहीं रहेंगे। क्यों? क्योंकि उसका पोषण नहीं हो पाया है। तो ये सारी चीज़ें किससे होंगी? एनवायरनमेंट से होंगी, ठीक है, पर्यावरण से होगा। तो हम पर्यावरण से क्या होता है, हमारी उपलब्धि में विस्तार होता है। आप हेरिडिटी को प्रिडिक्ट कर सकते हो, लेकिन आप मतलब एनवायरनमेंट को आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। अब हेरिडिटी को कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हो ये समझ लो। जैसे कि मैं आपको बोलूं, बहुत से लोग बोलेंगे कि कैसे कर सकते हैं। मैंने अभी आपको कितने सारे एग्जाम्पल दिए। आपके मम्मी पापा डॉक्टर हैं तो आप उनका बच्चा भी है वो भी डॉक्टर बनेगा, और ऐसा होता भी है, आपने देखा होगा कई आसपास में। बट कई बार ऐसा होता है कि नहीं, उनका इंटरेस्ट किसी और चीज़ में आता है तो वो कुछ और करने लगते हैं। बट हम प्रिडिक्ट तो कर सकते हैं ना। आपने भी देखा होगा कई बार ऐसा होता भी है, लोग बोलते भी हैं कि अरे ये तो टीचर ही बनेगा या बनेगी, ठीक है। तो आप उसको प्रिडिक्ट कर सकते हो, बट आप एनवायरनमेंट को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो। वो कैसे?
क्योंकि देखो आपको नहीं पता है ना कि आप जहाँ पढ़ रहे हो आपके दोस्त कैसे हैं, आप किस स्कूल में पढ़ रहे हो, वहाँ पे आप क्या चीज़ें सीख रहे हो। जैसे कि आपने एक हिडन करिकुलम का टर्म भी सुना होगा, बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो बिना सिखाए भी बच्चे सीखते रहते हैं, टीचर के माध्यम से, किसी के भी माध्यम से, कोई भी चीज़ वो गलत या अच्छा कुछ भी सीखते रहते हैं। तो आप एनवायरनमेंट को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो, बट हेरिडिटी को कर सकते हो कि उसके आँख का कलर कैसा हो सकता है। जैसे कि किसी के मम्मी पापा का आँख का कलर ब्राउन है तो बच्चे का भी होता है, आप उसको प्रिडिक्ट कर सकते हो। आपके पापा की हाइट बहुत ज़्यादा है तो बच्चे की भी बोलते हैं अरे इनका लड़का भी बहुत लंबा होगा, जब बच्चे छोटे होते हैं तभी बोल देते हैं, ठीक है। मम्मी के बाल बहुत लंबे हैं तो बहुत देखा होगा आपने, तो उनकी लड़कियों के भी बाल बहुत लंबे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, आप इसको प्रिडिक्ट कर सकते हो। कलर में भी देखो, कलर अगर मम्मी पापा दोनों गोरे हैं तो बेटा या बेटी वो भी गोरे होते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम क्या करते हैं, प्रिडिक्ट करते हैं। तो इस वजह से मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिया है। चलिए अब यहाँ पर देखो, ये क्वेश्चन पूछता है कि कितने जोड़े गुणसूत्र होते हैं, जिसे हम क्रोमोसोम्स बोलते हैं, तो वो होता है 23 पेयर्स में होते हैं, बट टोटल कितना होता है 46। आपको इसको याद रखना है क्योंकि एक डायरेक्ट पूछता है। और अभी मैंने आपको बताया हेरिडिटी जो है आधार प्रदान करता है, और ये क्या है, ये स्थिर है, स्टैटिक है, आप इसमें कुछ छेड़खानी नहीं कर सकते, जो जीन्स होंगे वही आपके अंदर आएगा। अब ये नहीं कि आप उसमें कुछ जाके जो है चेंजेस कर दो जीन्स के अंदर, ठीक है, ऐसे भी कोई टेक्नोलॉजी भी नहीं आई है। तो ये क्या है, स्थिर है, स्टैटिक है। जब भी क्वेश्चन पूछे कि क्या ये स्थिर है हेरिडिटी, यस। हेरिडिटी मैंने अभी आपको बताया, ये बताता है कि आप कितनी दूर जा सकते हैं। अगर आपके मम्मी पापा डॉक्टर हैं तो आप भी डॉक्टर, ऐसा बताया जा सकता है कि आप जा सकते हो, बट आप उसको अचीव कैसे करोगे, एनवायरनमेंट, पर्यावरण के माध्यम से कि आप कितनी दूर जाएंगे। अगर आपको अच्छा माहौल मिलेगा तो जाओगे, और गलत संगति मिल गई तो then आपको भी पता है वो चीज़ें नहीं हो पाती हैं, ठीक है। पर्यावरण, अब देखो एनवायरनमेंट को मैंने बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल देके समझाया है, तो कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अगर आप एग्जाम के टाइम पे भी ये वीडियो देखेंगे ना तो और भी अच्छे से आपको समझ में आएगा, क्योंकि चीज़ें क्या होती हैं धीरे धीरे भूलती जाती हैं। हमारे आसपास का माहौल जो होता है ना वो प्रत्यक्ष प्रभाव डालता है। पर्यावरण का मतलब है, आप खुद सोचिए कि आप जो है कहाँ उठते बैठते हैं, आपके दोस्त कैसे हैं। कई बार ऐसा होता है कि अगर आपके दोस्त पढ़ने लिखने वाले नहीं है ना तो आप चाह कर भी नहीं पढ़ सकते हो। और कई बार आपने देखा होगा अच्छी चीज़ों का नहीं बट बुरी चीज़ों की आदत जो है ना बहुत जल्दी लगती है, आपके ऊपर बुरी चीज़ों का प्रभाव बहुत जल्दी पड़ता है। आपने देखा होगा पढ़ाई करने का मन नहीं होता है 2 घंटे, लेकिन दोस्त अगर बोल देगा कि चलो 2 घंटे मूवी देख के आते हैं, आप जरूर देखने जाओगे, क्योंकि ये होता है ऐसा। आप किस स्कूल में पढ़ रहे हो वहाँ पे अगर टीचर आपको अच्छी चीज़ अच्छे से डिलीवर नहीं कर रहा है, कोई भी चीज़ मैथ अच्छे से नहीं समझा रहा है, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, या फिर वहाँ पे गलत गलत चीज़ें कुछ हो रही हैं, तो आपका वहाँ पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर पर्यावरण का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और कई जगह ऐसा होता है कि टीचर अगर अच्छा नहीं भी पढ़ा रहे हैं, स्कूल अच्छा नहीं है, फिर भी बच्चा अपने आप से बहुत कुछ सीख लेता है, ठीक है। तभी मैंने बोला योगात्मक नहीं होता है, गुणनफल होता है। तो ये हो गया। और मैंने बताया जो भी आसपास के माहौल होते हैं वो बहुत प्रत्यक्ष प्रभाव डालते हैं। आपके दोस्त कैसा है, आपके परिवार का माहौल कैसा है। कई बार घरों में देखना, जहाँ पे घरों के अंदर लड़ाइयाँ बहुत होती हैं, मम्मी पापा आपस में लड़ते हैं, या फिर ज्वाइंट फैमिली है जहाँ पे चाचा चाची कोई ना कोई लड़ता रहता है दिन भर, तो उस बच्चे का जो दिमाग है वो हमेशा स्थिर नहीं रहता है, वो परेशान रहता है, तो वो भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालता है हमारी पढ़ाई पर।
मीडिया का तो ऑब्वियस इस टाइम पे सबसे ज़्यादा मीडिया का ही प्रभाव है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें ऐसी दिखाई जाती हैं जिसकी वजह से बच्चे जो है कभी कभी बहुत गलत चीज़ें भी सीख लेते हैं, ठीक है। तो ये मीडिया का अच्छी चीज़ें भी सीखते हैं। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप वहाँ से कौन सी चीज़ें सीख रहे हो। अध्यापक का बहुत बड़ा रोल होता है कि आप, क्योंकि हमारे लिए जो एक टीचर होता है एक रोल मॉडल होता है। टीचर कैसा है, आप उस जो है अगर एक, तभी तो बोला जाता है कि टीचर क्या हमारा आदर्श होते हैं, और आप सभी का कोई ना कोई टीचर जो है आदर्श होगा। क्यों? क्योंकि आप सोचो, आप अपने परिवार से ज़्यादा स्कूल में कितना ज़्यादा समय आप जो है अपना स्पेंड करते हो, वहाँ पे आप टीचर से सीखते हो, टीचर की बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं आपको अच्छी लगती हैं, आप उस चीज़ को अडॉप्ट करना सीखते हो कि अच्छा मुझे अपने टीचर के जैसा बनना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। धर्म हो गया, संस्कृति हो गया, ये भी मैंने आपको बता दिया है। हेरिडिटी अच्छी है लेकिन पर्यावरण के बिना आप प्राप्त नहीं कर सकते, अभी मैंने आपको बताया, क्योंकि उसका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है। और आपको मैंने बताया पर्यावरण को हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं, ये फिक्स्ड नहीं होता है, चेंज होता रहता है। जरूरी तो नहीं ना कि आप ज़िंदगी भर एक ही जगह पे रहोगे, कभी आप दूसरे जगह पे जाते हो, दूसरे स्कूल में जाते हो, तो चेंजेस होते रहते हैं। अब ये देख लेते हैं हेरिडिटी और एनवायरनमेंट का प्रभाव हमारे डेवलपमेंट, हमारे विकास पर कैसे होता है। तो देखिए ये दोनों क्या है, इंटरलिंक्ड होते हैं और अंतःक्रिया करके सीखते हैं, हम इंटरेक्ट करते हैं, क्योंकि हेरिडिटी और एनवायरनमेंट क्या है, परस्पर अंतःक्रिया करके ही विकास पर ये प्रभाव डालते हैं, ठीक है। दोनों का 50% योगदान नहीं होता है, अभी मैंने आपको बताया क्यों, क्योंकि हम इसको माप नहीं सकते हैं, प्रभाव बदलता रहता है, कभी इसका ज़्यादा, कभी इसका ज़्यादा, इसका भी ज़्यादा हो सकता है, कभी इसका कम, कभी इसका कम, ठीक है। और हम ये योगात्मक नहीं होता है, क्यों? क्योंकि ये कम ज़्यादा होता रहता है, ये गुणनफल होता है, मतलब आपका विकास जो है वो आनुवंशिकता और पर्यावरण का क्या है, गुणनफल है, ये परस्पर प्रभाव डालते हैं। और इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि इनका योगदान जो है वो योगात्मक नहीं है, ठीक है। चलिए अगले पे चलते हैं। अब ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे बहुत बार क्वेश्चन पूछा है और आसान सा है। देखिए इसमें जो चीज़ें पूछता है वो मैं आपको बताती हूँ। आपको यहाँ पर है मेल, यहाँ पर है फीमेल। मेल का जो स्पर्म होता है, फीमेल का जो ओवम होता है जिसे एग बोलते हैं, जब ये दोनों क्या बोलते हैं, मिलते हैं तो क्या होता है, निषेचन होता है, मतलब फर्टिलाइजेशन होता है। तो जो एग होता है वो क्या हो जाता है, फर्टिलाइज्ड होता है, उसके बाद से क्या बनता है, जाइगोट बनता है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो एग जो होता है वो फर्टिलाइज्ड एग को हम क्या कहते हैं, तो हम उसको क्या कहते हैं, जाइगोट कहते हैं, ठीक है। अब इसमें ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्रोमोसोम्स कितने होते हैं, गुणसूत्र कितने होते हैं, 23 पेयर, टोटल 46 होते हैं। और इसी में क्या होता है, जीन्स, जो कि मैंने अभी आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। ये क्वेश्चन कई बार पूछा है कि फर्टिलाइज्ड एग को क्या कहते हैं, जाइगोट कहते हैं, क्रोमोसोम्स कितने होते हैं, और स्पर्म और ओवम मिलकर मतलब जब मिलते हैं तो क्या बनता है, तो जाइगोट बनता है, ठीक है। ये भी मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पर देखो, ये देखिए मेल और फीमेल से एक बार पूछा था क्वेश्चन में कि अगर लड़का होता है तो कौन कौन से क्रोमोसोम्स होते हैं, लड़की होती है तो कौन कौन से क्रोमोसोम्स होते हैं। और एक चीज़ और पूछा था, वो भी मैं आपको बता रही हूँ। देखिए सबसे पहले याद रखो मेल फीमेल, ये जो क्रोमोसोम्स मैंने यहाँ पे 46 बताया है ना, इसी को यहाँ मेल में भी 23 फीमेल में भी 23, यही है, ठीक है। तो मेल में क्या होता है ना कि 23 होता है, फीमेल में भी 23 होता है। आपको पता होना चाहिए इस 23 में से जो 22 होता है और जो एक होता है वो क्या होता है, यहाँ पर भी 22 यहाँ पर भी 1, ये 22 ऑटोसोम्स होते हैं और ये एक जो होता है वो सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं। मतलब यही डिसाइड करता है, ये देखिए यही डिसाइड करेगा कि लड़का होगा या लड़की होगा। क्यों? क्योंकि जो मेल होगा उसमें XY chromosomes होते हैं, जो फीमेल होता है उसमें XX chromosomes होते हैं। अब आप देखो इसका X जो है इसके X से मिल जाएगा तो XX बन जाएगा, और जब भी XX बनता है तो गर्ल हो जाती है। और जब इसका Y जो है इस X, ये जो Y है इस X से मिलेगा तो क्या बन जाएगा, X plus Y, तो क्या हो जाता है, बॉय हो जाता है। तो सिंपल सी चीज़ें, बस यही पूछता है कि बॉय में कौन से मतलब लड़का होता है तो कौन से क्रोमोसोम्स होते हैं, लड़की होती है तो कौन सा। तो लड़का का होगा X plus Y मतलब XY, और गर्ल का होता है X plus X मतलब XX, क्योंकि ये एक X जो है ना उसका मेल का होगा, सॉरी फीमेल का होगा, और ये जो Y है वो मेल का होगा। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है मेल में 23 है, 22 ऑटोजोम्स होते हैं, एक आपका सेक्स क्रोमोसोम्स होता है, और मेल में कौन सा होता है XY। Female में भी 22 ऑटोजोम्स होते हैं, एक होता है सेक्स क्रोमोसोम्स और ये कौन सा होता है XX, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये फीमेल और मेल का ये क्रोमोसोम्स जो है आपको ध्यान रखना है। फीमेल का XX होता है, मेल का होता है XY, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये हमने एक को डिसाइड कर लिया। अब ये 22 ऑटोजोम्स क्या होते हैं, तो ये जो ऑटोजोम्स होते हैं ना वो हमारे शरीर का गठन करते हैं। ये 22 ऑटोजोम्स मिलकर ही हमारा जो बॉडी का स्ट्रक्चर बना हुआ है इसी 22 ऑटोजोम से बना हुआ है, ठीक है। और इस एक क्रोमोजोम से आपको पता चलता है कि लड़का होगा या लड़की होगी। ये मैंने आपको बता दिया यहाँ पर, इसीलिए पूरा अच्छे से दिखाया है। ये यहाँ पर X ये फीमेल का है, ये Y mail का है, तो लड़का हो गया, और ये X जो है मेल का और फीमेल का भी XX, तो ये हो गया लड़की। चलिए कोई भी डाउट हो आप मेरे को पूछ लेना, मैं आपको बताऊंगी। और फादर ऑफ हेरिडिटी या फिर जेनेटिक्स, इसके फादर कौन है हेरिडिटी के? ये तो आसान सा क्वेश्चन है, जॉन ग्रेगर मेंडल, जिन्होंने मटर पर प्रयोग किया है। चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट। देखिए जो भी मैंने क्वेश्चन पूछ रही हूँ मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, आंसर जरूर देना। पहला क्वेश्चन है कि फर्टिलाइज्ड एग को क्या कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन है नेचर नर्चर का अर्थ क्या होता है। तीसरा क्वेश्चन है अनुवांशिकता की बुनियादी इकाई क्या है। अभी मैंने आपको कितने डिटेल में हेरिडिटी को पूरा समझाया है, तो इसकी बुनियादी इकाई बताइए। हेरिडिटी और एनवायरनमेंट का जो है योगदान हमारे विकास पर कितना होता है, क्या ये योगात्मक होता है या फिर ये गुणनफल होता है। सारे आंसर आप मुझे देना, जिसका आंसर सही होगा मैं उसको लाइक करूंगी और कल मैं इस चारों आंसर को सही करेक्ट करके आपको बताऊंगी। तो चलिए मिलते हैं कल, और वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें DIGITAL GK CLASSES को। और अगर ये PDF चाहिए होगा तो हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लें, DIGITAL GK CLASSES आप सर्च कर लेना, या फिर Telegram का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दिया है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.